कि हलो स्ट्वेंट्स आयम गजिंदर शर्माव वलकम तो अडर 24 7 इसको लेंद इस इडियो वी आर गोइंग तो डिसकस फोर्स ऑक्सिलेशन एंड रेजुरेंस रेजुरेंस के बारे में जानने वाले उसके लावा हमारा जो फोर्स ऑक्सिलेशन होता है उसको हम लोग जानने होता है हम लोग ने स Cincinnati के प्लस काने ईनर्जिय प्लस पोटिनियल एनर्जी उन दोनों का गाव हम लोग देख लेते हैं फिर भी हम लोग बड़े हैं और हम लोगों ने देगा हमारे पास अगर पनींदैंड रखाओ तो उसके लिए कि ना एनर्जे की बात करते हैं पनीडिलम की बात करते हैं उन करने का काम यह करती है लाइक हम लोग एक एक जामपल ले सकते हैं कि सर कार के अंदर हम लोग जब जाते हैं क्या करते हैं कार के अंदर जब हम लोग जाते हैं तो जब कहीं भी अगर ब्रेकर आता है तो कार के जो अंदर शॉकर्स होते हैं वो क्या करते हैं सर इस तरीके से मु सर राइस से काम कर रहा है और दूसरा क्या कर रहा हूं आप लोगों ने देख को एक चीज मैं आपको समझाता हूँ जो आप ने सब से तो क्या होता है किसी का घर है वो हमारा बच जाता है और किसी का घर है वो डै जाता है क्लियर बात है यानि कि गिर जाता है क्यों होता है क्योंकि सर जो भुकंप आ रहा है उसकी फ्रिक्वेंसी और हमारी जो बिल्डिंग मनी हो इसकी फ्रिक्वेंसी अगर दोनों की दोनों match कर जाएंगी और match करने पर क्या होगा Sir उस case में क्या होगा हमारी जो resonance की condition आ जाएगी तो इसका मतलब क्या होता है Sir वहाँ पर frequency का सारा खेल है एक example और ले लो कि अगर pull के ओपर अगर pull के ओपर बहुत सारे sw allons सामरे जा रहे है और उपने पैरो की जो उनकी अवाज है उससे जो कमपन, बन रहे और जो हमारा वाइबरेट कर रहा है पुल उन दोनों के अगर वो में तूल पर क्या हो लेकिन सर अगर उनको काम ले ख़ेंगे तो इसका मतलब यहां कि द cią जो एनरजी है डिसफेट होगा और इनरजीजबड़ेट होगusing therapy से मुझे ऐफटी हम सहे ben रहेगी या MOD मुझे यह चैक करना है कि मैं भासे तंस रहा हूँ वो вмॉल हो 17 में लोग के इन बात आती है कि सच अगर ₫ लगा रहा हूं और id में पास को पीजह कि मैं Disability तो उसकिर शोटा एक बड़े अगाया ने कि saira उसने को टाच किया घुष वो क्या कर रहा है अपनी जो उसकी frequency है उसी पर उसको काम करानी की कुशिश कर रहा है कैसे देखी एक example लीजे कि सर यह मेरे पास क्या है एक pendulum है अगर यह इस तरीके से लोग अप्लाई कर रहा है क्लिए ही चीज जिसप्लेस अंदर देखने हैं अच्छे से समझनी तब जाके चीजे क्लेर हो जाएंगी तो सबसे पहले यह आप लोग कुछ चीजे बताइं वो देखो क्या है इस सब्ण a system such as a simple pendulum or block attached to a spring is displaced from its equilibrium position. भाई, equilibrium position का मतलब क्या होता है? equilibrium position का मतलब क्या होता है? अगर आप लोग को यादो तो equilibrium का मतलब होता है कि सर वो position जहाँ पे हमारा x is equal to क्या हो जाए? 0 यानि कि सर जो displacement है वो 0 हो जाए और उस condition पे हमारा जो f net है वो भी कितना हो जाए? 0 ये हमारी क्या होती है सर इसकी को हम लोग बोल देते हैं इसकी mean position या इसकी को हम लोग बोल देते हैं इसकी equilibrium position क्या बोल देते हैं? equilibrium position बोलो clear होई नहीं हो बोलो clear होई नहीं हो बोलो clear होई नहीं हो तो इसकी वज़े से क्या हुआ है, इन के अंदर movement हमें देखने को मिल रहा है, कैसे यह pendulum हैं, इस तरीके से rotate करेंगा, रोटेट करेंगे हैं, अब इसके अंदर क्या होती है, सर एक तो हमारी होती है, natural frequency, natural frequency का मतलब है, सर जब मैंने उसको थोड़ा सा push किया, पुश करने के बाद में वो अपने जो force है कौन सा रिटा जो हमारा इसके अंदर restoring force होता है जो इसको बोलते हैं प्रतियानियन बल उस force की वज़े से क्या कर रहा है इधर उदर move कर रहा है तो वो चलेगा लेकिन सार उसी के अंदर अगर मेरा frictions की वज़े से अगर कोई भी effect आ रहा है यानि उसके अंदर damping force भी काम कर रहा है वो क्या करेगा उसकी energy को क्या करेगा dissipate करेगा यानि कि energy को क्या करेगा खतम करने लगेगा और उसकी वज़े से क्या होगा energy lost होगा energy lost होगा तो फिर वो जाके रुखेगा clear हुआ अगर यह clear हुआ है तो देखिए हमारा क्या हुआ है इसके अंदर हमारा कोई भी impact नहीं आ रहा है भार का external zero से कोई भी चीज़े नहीं आ रही है आगे देखिए all free oxalations eventually die out because of the ever present damping force भाई देखो क्या है damping force की बात कर दिए damping force however an external agency can maintain these oxalations भाई क्या कर रही है एक external agency है external agency मतलब बहार से हम लोग कुछ उसको provide कर रहे है बहार से उसको हम लोग कुछ provide कर रहे है जिससे क्या है वो इसके अंदर जो energy है उसको क्या कर रहे है maintain करने की काम कर रहे है energy का मतलब क्या हुआ सरी इसके जो oxalations हैं उनको क्या कर रहे है maintain करने का रहे है इसी को हम लोग बोलते हैं सर forced या driven oxalations हम लोग उसको बोल देते हैं is he kaire ट्रिवन यानि कि सर किसी और की वजह से अंदर में सिस्टम के वो हमारा क्या है constant चीजे चल रही है यानि कि उसको maintained करने का काम कर रही है अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो देखा हो तो उसके अंदर मैंने last में एक topic बताया था जहां मैंने damping force को समझाने के बाद में मैंने बोला था maintained oscillations एक word बोला था उसी को आप लोगों ने क्या किया यहाँ पर connect कर दिया जिससे क्या है easily आप लोग समझ पाओगे ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ देखो कि सर अब हमारा क्या हुआ देखो यहाँ पर इसके अंदर अब हमें देखना है तो देखो सबसे पहला क्या है सर इसके अंदर एक force काम करता है वो क्या करता है जो हमारा displacement हुआ है उसको क्या करेगा वापस क्या करता है अपनी mean position के पास लेकर आने की कोशिश करता है जिसको हम लोग बोल देते हैं restoring force क्या बोलते है restoring force हम लोग बोल देते है तो पहला force हमारा क्या होता है FR होता है क्या होता है FR इसको हम लोग क्या बोलते हैं इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पर इसको बोल देते है restoring force क्या बोल देते है restoring force हम लोग इसको बोल देते है क्या बोल देते हैं restoring force जो क्या करता है restore करने का काम करता है और इसकी जो direction होती है opposite होती है हमारे displacement की यानि कि सर यह हमारा कितना होता है minus kx बोलो clear है इसी प्रकार से सर इसके अंदर एक damping force भी काम करता है क्या करता है damping force काम करता है नहीं समझ मैं आया तो पिछला lecture काम में ले लेना उसको देख लेना जिससे आप लोग को सारी चीज़ें पता लग जाएंगी क्या है damping की मैं बात कर रहा हूँ क्या उनकी बात कर रहा हूँ damping force की मैं बात कर रहा हूँ damping force की बात कर रहा हूँ ठीक है भाई क्या है spring constant और यहाँ पर जो B है यह हमारा क्या है damping constant हमारा है क्या है damping दोनों की दोनों क्या है constants है क्या है constant ठीक है भाई दोनों की दोनों क्या है constant अब सर तीसरा जो हमारा इसके अंदर factor आएगा वो आएगा forced thisxix면 का यानि कि जो external agency काम कर रही है、 इसके अंदर इसके ex organizations का इनको maintain करने के लिए क्या है, इसके अंदर जो इये것s yang हो रहे हैं इनको maintain करने के लिए इसके अंदर एक external जो agency है वो काम कर रही है और external agency जो काम कर रही है उसकी value हम लोग देखते हैं उसकी value हमारी कितनी होती है तो बेटा उसका जो value होता है वो हमारा होता है F is equal to F not cos omega dt क्या होता है F is equal to F is equal to F not cos omega dt बोलो clear है यह हमारा क्या होता है सर जो हमारा external force काम कर रहा है क्या कर रहा है external जो हमारा force काम कर रहा है क्या कर रहा है external जो हमारा force काम कर रहा है अब मेरे भाई बताओ कि सर ये तीन चीजे हमारे पास है अब मेरा जो total force होगा वो कितना होगा देखो damping का मतलब है कि आप लोगों को मैंने अभी बताया कि सर अगर मेरी bike है मेरी bike है मेरी bike को अगर मैं लेके जा रहा हूँ और bike क्या है कि सर रस्ते में क्या हुआ हमारा क्या हुआ एक breaker आ गया speed breaker आया और speed breaker आने की वजये से उसके अपर से जैसे ही मैंने गाड़ी ली हमारी गाड़ी के अंदर जो आगे लगे हुए होते है shockers वो क्या हुआ इस तरीके से moment किया इसका मतलब क्या हुआ कि सर जो उनको efforts लगाने पड़े उसने क्या होता है oil लगा हुआ होता है कभी-कभी वो leak हमारे हो जाते है clear बात है इसका मतलब क्या हुआ कि सर जो energy जो energy हम उसको मिली उसने क्या क्या है उसको dissipate कर दिया उसने क्या किया है उसको क्या किया है डिसीपेट कर दिया है अगर उसने उसको डिसीपेट कर दिया है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर अब वो जो एनरजी है उसको क्या किया है उसने खतम कर दिया है तो यह हमारे पास है तो यह हमारा क्या हो जाएगा सर यह जो हमारा फोर्स ह हमारा किसके इक्वल होगा सर f k equal होगा f equal to kya होजाएगा बिता एफ आर यानि कい heath restoring force उसके बावा f lighter jeśli आपकी के एफysis को पोल दो भाई ए क्या बोल दो एफिव में बूल देता हुं जिससे क्या कोई दिक्यत ना ओओ इस यानि की सबस्ट लबउर तो यह फ होता है सर प्लस में हो जाएगा F E यानि की F not cos omega D और T बोलो clear है क्या है F not क्या है बेटा F not cos omega DT clear हुआ अब भाई मेरे एक चीज़ देखो यहाँ पर आ रहा है acceleration यहाँ पर आ रहा है X और यह आ रहा है V यह क्या रहा है V और यह X है जो क्या है displacement क्या है भाई displacement है X का मतलब क्या होता है सर यह है displacement कि किस position में हमारा कितना displaced हुआ फ्लेज़ बात है यह हमारा क्या होता है displacement तो अगर आप लोगों को याद हो तो V हमारी क्या है सर वैलू सिटी है और वैलू सिटी के अगर मैं लिखता हूँ तो यह हमारा क्या हो जाता है सर यह हो जाएगा d square x by dt square बोलो clear है निया बोलो clear है निया इतना clear है निया इतना सा मुझे बता दो इतना clear है कि सर यहाँ पे क्या है अगर मैं velocity की बात करता हूँ तो dx by dt acceleration की बात करता हूँ क्योंकि यह terms अब आपको बिर्कुल समझ में आ गई होंगी भाई क्योंकि chapter का starting जब हुआ था periodic के अंदर मैंने यह formula लिखाया था और उसके वाद में जैसे chapter के अंदर हम लोग आगे बढ़ते गए वैसे मैंने चीजों को connect कराता गया और जो को लिखवाता गया जिसते क्या है आप लोग को सारे concept है सारी की सारी चीज़े है अच्छे से समझ में आ जाए तो यहां से क्या हो जाएगा सर इसको अगर मैं लिख देता हूँ तो यह हमारा क्या हो जाएगा m d square x dt square बोलो clear है m d square x by dt square आगे देखिए plus यहां पर देखिए equals to minus kx ऐसे कि ऐसे कोई दिक्कत नहीं है आगे क्या है सर माइनस और b v का मतलब क्या है सर यह हो जाएगा dxy dt क्या हो जाएगा dxy dt क्या जाएगा dxy dt और plus में क्या हो जाएगा सर यह हो जाएगा f not cos omega dt बोलो clear है अब बात आती है सर इसको अगर मुझे लिखना है तो सर यह अगर पावर यहां है तो इस चोटी पर चोटी यहीं कि x x का जितना है उसको एक तरफ लिख दो एक तरफ लिख दो तो finally क्या बन जाएगा सर यह बन जाएगा m d square x dt square plus में क्या हो जाएगा b dx by dt plus में क्या हो जाएगा kx is equal to हो जाएगा f not cos omega d और t बोलो clear है बोलो clear है अगर यह clear है तो भाई मेरे यहां से मैं क्या सगर सकता हूँ सर इसके आगे जो यह constant है m को मैं सब के नीचे लेकर जा सकता हूँ या फिर मैं इसको ऐसे ही रखके अब आप लोगों को याद हो तो यह हमारी क्या होती है बेटा यह होती है second order की differential equation क्या होती है second order differential equation जो आप लोगों के syllabus का part नहीं है जो क्या है आप लोगों के syllabus का part नहीं है जब आप लोग आगे engineering करोगे या फिर आगे जब graduation करोगे तो उस time आप लोगों के जो first year होता है उसके अंदर ये parts आते हैं तो वहाँ आप लोग इनको solve कर पाओगे वहाँ पर क्या आप लोगो अच्छे से इनको क्या गरना है solve करना है तो यहाँ पर इसकी जो value आजाएगी x की अगर मैं बात करता हूँ अगर आप लोगों को याद हो तो a को मैं जो लिखता था देखिए भाई x को जो लिखते हैं वो क्या होता है सर a cos omega t लिखता था लेकिन भाई माल लीजे मेरा phi क्या इसके अंदर phase difference है तो यह क्या हो जाएगा सर omega और यह क्या हो जाएगा dt plus phi ठीक है dt फाई यह हमारे पास हो गया dt फाई हमारा हो गया dt और phi हमारा हो जाएगा dt फाई हमारा हो जाएगा clear हुआ यह हमारे पास value आ गई है यह हमारी क्या है x के respect में मैंने निकाल लिए अब बात आती है सर और क्या होगा कहीना कहीन चीजे solve तो करनी है कहीं ना कहीं तो चीजे solve करनी है तो भाई अब मैं निकालता हूँ सर इसके अंदर ए हमारा क्या होगा amplitude की अगर मैं बात करता हूँ तो वो हमारा क्या होगा भाई amplitude क्या होगा amplitude क्या होता है सर f note upon में क्या हो जाएगा under root of by m square बोलो के लिए यहां से हो जाएगा omega square minus omega d का square ठीक है भाई omega d का square और यहां से देखो क्या हो जाएगा plus में हो जाएगा omega d का square और क्या हो जाएगा b square हमारा हो जाएगा क्या हो जाएगा b square हमारा हो जाएगा क्या हो जाएगा b square हमारा हो जाएगा कैसे देखिए सर यह हो है omega square minus omega d ka square omega d ka square और omega d ka square और b square हमारा आ गया है इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ यहां से 10 phi की किसकी बात करता हूँ 10 phi की अगर मैं बात करता हूँ तो 10 phi हमारे क्या हो जाएगा थोड़ा सा सोचो 10 phi की अगर मैं बात करता हूं तो हमारा क्या हो जाएगा tan 5 की अगर मैं बात करता हूं तो अब यहाँ से देखो tan 5 यानि कि सर § 5 की value मुझे निकालने हूँ और 5 की value होगी क्या इसके अंदर 5 की value अगर मैं बात करता हूँ तो यह हो जाएगा minus V not upon WD x not क्या हो जाएगा minus minus V naught WD और X naught यह हमारा क्या होता बेटा 10 5 की value हो जाती है यह आप लोगो को याद रखने है क्योंकि इसके अंदर यह आप लोगो का जो है यह differential equation है double का यानि कि second order differential equation है क्या है second order differential equation है तो यह आप लोगो के syllabus का part नहीं है minus V naught upon WD upon X naught यह आप लोगो के syllabus का part नहीं है तो इनको क्या है आप लोगो को बस याद रखना है इन सारी चीजों को बस इन सारी चीजों को क्या करना है इनको अच्छे से दिमाग में set कर लेना है इनसे क्या है आपके सारे doubts है वो clear हो जाएंगे क्योंकि यह आपके syllabus का part नहीं है यह आप लोग के syllabus का part नहीं है अगर मैं इसके अंदर बात करूँ तो यह जो double जो यह होती है second order differential equations होती है second order जो differential equation है तो एक बार मैं repeat कर देता हूँ तो क्या इसके अंदर किया है इज़र हमारी क्या होती है एक mean position पे होती है आप देखे कोई भी displacement अगर होता है तो उसको mean position पे लाने के लिए हमारा क्या करता है restoring force काम करता है और उसके अलावा जब उसके अंदर energy हमारी होती है energy अगर मेरी मान लीजी आ गई है उस energy को अगर मुझे खतम करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ता है damping force काम करता है और उसके अलावा मान लीजीए सर अगर उसकी energy है उसके अंदर जो amplitude है उसको maintain करने के लिए बही amplitude को maintain करने के लिए देखो बही क्या बोला है जो उसके अंदर oscillations हो रहे है उसके जो amplitude है उसको maintain करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ external agency को काम पे लगा रहा हूँ external agency जब काम पे लग रही है तो वो क्या कर रही है उनको constant यानि कि उनको एक system के अंदर क्या है बिरकुल fix value पे काम कराने की कोशिश कर रही है ठीक है तो यह हम लोगों ने क्या किया यहां से चीजों को देखा है तो देखो सबसे पहले कि सर यहां से हम लोगों ने क्या किया यह formula था यह हम लोगों ने लिखा ठीक है भाई और उसके लावा इन सब को मैंने क्या क्या जोड दिया है और जोडने के बाद में लोग देखते हैं जो बहुत ज़्यादा importance रखते हैं जो बहुत ज़्यादा importance रखते हैं तो सबसे बोला है कि small damping और driving frequency far from natural frequency और क्या है driver frequency close to natural frequency close to natural frequency अब यहां देखो क्या बोला है driving frequency close to natural frequency यानि कि चार हमारी जो frequency क्या है WD है वो close है किसके भाई हमारे approximately जो natural frequency है यानि कि सर उमेगा के छीक है भाई ये कैसे एक तो ये बनेगा और दूसरा क्या है सर small damping small क्या हो रही है damping हो रही है और driving frequency far from natural frequency यानि कि सर driving जो frequency हो बहुत दूर है तो क्या होगा तो इसका मतलब क्या होगा सर यहां पर B squared है वो small है यानि के सर ये बहुत छोटा हो जाएगा approximately कितना हो जाएगा zero के equal यानि कि मैं इसको negligate कर सकता हूं इसको क्या है negligate मैं इसके अंदर कर सकता हूं क्या कर सकता हूं यानि कि सर मेरा यहाँ से formula आने वाला है amplitude का तो क्या आ जाएगा भाई देखो क्योंकि amplitude का formula हम लोगों ने देख लिया है क्या क्या है amplitude का formula देख लिया है तो amplitude का formula क्या है sir a is equal to है f not upon में क्या होता है under root of m square omega minus omega देखो भाई क्या था यह देखो यहां से देखो तो इसका मतलब क्या होगा थोड़ा सा देखो सर अगर यह मेरा हो गया है तो यहां से देखो क्या हो गया सर यह हमारा क्या हो जाएगा और क्या है प्लस और बी स्कोर तो भाई मेरे यहां से देखो अगर यह मेरा जीरो हो जाएगा तो बचेगा क्या सर? यह बचेगा यानि कि यहां से बन जाएगा a f naught upon में m भार आ जाएगा under root of omega square minus omega d square बोलो clear है बोलो clear है omega d square क्या है omega d square clear है clear हुआ अगर यह clear है तो अब यहाँ पर बोलाई एक सा driving frequency close to natural frequency और natural frequency कि अगर यह closed होगा तो इसका हो जाएगा प्लस ओमेगा डी स्क्वाइर और बी स्क्वाइर ठीक है भाई यह हुआ अब देखो सर अगर यह है तो इसका मतलब क्या हो यह दोनों यह पूरा पूरा किसना हो जाएगा जीरो के एक्वल और यानि कि यह हमारा क्या बन जाएगा एप आफ नॉट अपॉन में अ यह दो और भी चाहिए यानिक सा जितना हमारा यहां पर जो यह डैंपिंः कि वैलिव है जितना जाना मेरा यह दैंपिंग होगा उतना ज्यादाता ही जादा मेका जीट्यूट अ मेरा value increase हुआ तो obviously बात है इसकी value decrease हो जाएगी यानि कि sir अगर मेरा least लूँगा least का मतलब क्या हो जाएगा amplitude यानि कि इसकी value में बहुत कम लूँगा बहुत कम लूँगा तो obviously बात है amplitude बहुत जादा होगा तो क्या ये तीनों के तीनों आपको नहीं दिख रहे ग्राफ कि sir अगर मेरा यहां पर amplitude जादा है amplitude जादा है तो इसका मतलब क्या हुआ amplitude जादा है तो इसका मतलब क्या हुआ सर बी का value मैंने कितना लिया है 50 क्या लिया है बी का value लिया है increase तो obviously बात है कि amplitude जो है हमारा आयाम जो है इसका वो क्या हो जाएगा decrease तो भाई तीनों case देख लो यह case हमारा क्या है जब मेरा B बहुत जादा है तो obviously बात है मेरा A कम होगा फिर यह हमारा क्या है सर इसको अगर मैं बात करूँ तो यहाँ case में भी क्या है यहाँ पर क्या है इससे थोड़ा कम यानि कि सर ब 예 कम है तो कितनी पोजीशन पर जा रहा है कितनी उचाई के उपर यह जा रहा है उसकी मैं बात कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या हुआ इसके अंदर जो सबसे बड़ा impact आ रहा है वो आ रहा है B का यानि जो damping हम लोग हमारा जो use कर रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं किस की बात कर रहे हैं Damping की मैं बात कर रहा हूं clear हुआ तो यह हमारे पास क्या होता है पूरी की पूरी चीज़ें इसके अंदर होती है clear हुआ मेरे भाई clear हुआ अगर यह clear है तो अब आगे चलते हैं और आप मैं आपको मताने वाना हूं resonance तो resonance का है the phenomena of increase in amplitude when the driving force is close to the natural frequency of the oscillation is called resonance यानि कि sir resonance का मतलब क्या हुआ कि हमारा जो यह WD है यानि कि sir जब हमारा WD है क्या है बेटा WD है वो approximately equal हो जा रहा है हमारे इसके omega के यानि कि sir यह दोनों के दोनों अगर equal है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा सर यह हमारी जो equation है इनकी यह कितनी हो जाएगी 0 बोलो कैसे भी लेख लो इसको अधर लिजाओ चाहिए अधर लियाओ मैंने तेक normal इसको figure लेख दिया है यानि कि sir amplitude हमारा कितना हो जाएगा सर amplitude कितना हो जाएगा f not upon में क्या हो जाएगा भाई यह हो जाएगा under root of m square omega square minus omega d square और क्या हो जाएगा ब्लस में हो जाएगा omega d square और क्या हो जाएगा دी स्कॉायर और बी स्कॉायर और अंडरूट के अंदर ये यह और अंडरूट के अंदर है तो इसका मतलब क्या अंदर गोजा गा वातस से एफ نोट एपोन उ McCarthy यह पास बने गया यह हमारे पास क्या है बने गया अगर यह हमारे पास बने गया तो अवियसली बात है पढ़ो देखो statement अभी पता लग जागा the phenomenon of increase in amplitude when the driving force is close to the natural frequency of the accelerator is called तो भाई यही हमारी क्याँति है इसकी resilience की condition होती है यह हमारी क्या होति हैlanit की condition होती है जो आप लोग coconut को समझ में आ जानी चाहिए अगर इसकी में percent करूझ तो भाई अच्छे से इसको एक बार रिकावर कर लो रिकावर मैं थोड़ा से मैं बता देता हूझ अगर यह क्या करन फॉर्स के पोगी तीनों कि तीनों किसको को यहां हो ग्यां होगय हैं तो अभी क्या होगा हैं मेरे बाई तो अब क्या होगा M A और यह हमारा कुछ relationship बनेगा जिसकेंदर displacement, VALOCITY और acceleration, इन तीनों का हमारा क्या बन रहा है, एक relationship बन रहा है, बहुत प्यारा सा, उनको हम लोगों ने रखेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जागी, second order की differential equation बनेगी, जो हमारे syllabus का partner इसको solve करना, तो आप लोगों को क्या है, इसको यहीं छोड़ देना, और इसको value है, उसको याद रखना है, यह हमारी value आने वाली है, फिर हम लोगों को कहा निकालना है, amplitude का formula देखना है, यह हमारा amplitude का formula है, उसके बाद में हमें 10,5 देखना है, और यहाँ से आप लोग चाहो, तो 10,5 हमारा कितना जाएगा, minus V not upon अगया D और X not, यह हमारा आ जाएगा, यह 5 हो जाएगा, फिर इसके बाद में क्या होगा, कि दो points थे, जो सबसे ज़्यादा importance थे, तक सर अगर मान लिजे मेरी resonance condition आ जाए, या फिर मेरा damping है, वो हमारा कम हो, तो क्या होगा, by damping कम होगा, तो यह value बनेगी, और damping, अगर मेरी frequency है, driving जो हमारी frequency है, वो equals to a natural frequency के, तो हमारा यह relation बनेगा, और इस relation से यह हमारा graph बनेगा, यह हमारा graph बनेगा, और यह जब graph बनेगा, तो आगे देखिए, फिर हमारा क्या हो जागा, एक phenomena है, जिस phenomena के थेत, हम लोग बोलते हैं, वो होता है, रेजोरेंस, इस रेजोरेंस को आप लोग जब आगे पढ़ोगे, चैप्टर नमबर जब 12 की बात करोगे, तो 12 के अंदर यह दे रखा है, चैप्टर नमबर 7 के जहाँ आप लोग AC के बारे में पढ़ोगे, आनि के alternate current के बारे में पढ़ोगे, वहाँ पर यह हमारा दे रखा है, वहाँ पर, क्या कर रहा है बेटा, वहाँ पर दे रखा है, तो आप लोग वहाँ पर अच्छे से पढ़ोगे, इस चीज को और 0.2 pi under root of LC हमारी हो जाती है यह हमारे क्या है वहां के parts है जब आप लोग AC पढ़ोगे क्या पढ़ोगे AC हमारी जब पढ़ोगे तब की बात यह है ठीक है बाई तो यह सारा की सारी चीज़े हैं जो आप आपके doubts को clear कर पाएं और easily आपके सारे concept को boost कर पाएं thank you so much